जिले के भीकनगांव थाना क्षेत्र में बुधवार दोपहर करीब साढ़े बारह बजे अमनखेड़ी मेन रोड पर एक वेन में वेल्डिंग करवाते समय अचानक आग लग गई। देखते ही देखते पूरी वेन आग की लपटों में घिर गई। वेन में आग लगते देख क्षेत्र में अफरा-तफरी मच गई थी।
लोगों ने वेन में लगी आग को बुझाने के लिए पानी भी डाला, लेकिन आग बुझने के बजाय और ज्यादा भपक गई। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार दस मिनट में पूरी वैन जलकर खाक हो गई। इस मामले को लेकर थाना प्रभारी सौरभ बाथम ने भी बताया कि यह मामला नगर अमनखेड़ी रोड पर स्थित वेल्डिंग दुकान पर हुआ। घटना के दौरान संबंधित वैन में वेल्डिंग किया जा रहा था। इस दौरान यह हादसा हुआ है। बाथम ने बताया कि वैन में आग कैसे लगी, इसकी जांच की जा रही है। उन्होंने बताया कि यदि वैन में गैस किट लगी होती तो ब्लास्ट भी हो सकता था। फिलहाल ये सामने आ रहा है कि वेल्डिंग करते समय चिंगारी पेट्रोल नली से टकराई होगी, जिससे आग लग गई। घटना के दौरान पूरी वैन जलकर खाक हो गई। इस हादसे के बाद इसके वीडियो भी सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुआ है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। जांच के बाद ही आगामी कार्यवाही की जाएगी। Bureau report, Khargone.
अरे मोहन भाई हट ही नहीं रहा वहां से क्या? मोहन भाई टंकी है उसके अंदर, अभी टंकी गैस निकल
गैस निकल रही है।
और अपना लाइन वाइन जला देंगे भैया।
नहीं जलेगी, नहीं जलेगी,
लाइट बंद करा दो, लाइट बंद करा दो भैया।
नहीं जलेगी। आप कहीं नहीं होगा, लाइट नहीं होगा।
आप वो भी गैस निकल गई, गैस निकल गई उसके।
और आप और वायर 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 जले, वायर जले।
भैया वायर जल गया, भैया वायर नीचे आ गया। भैया लाइट बंद करवा दो फटाफट। मैं बुझ गई। बोला अमन की टंकी हो, वाले लाइट बंद करा दो।
नहीं, वायर गिर गया ना।
ये वेन में आग लग गई अपने केबल के नीचे और वायर भी जलने लग गए।
और वायरों पे भी आ गए।
अपने आशीष की दुकान में है। आओ किसकी वेन है यार?
वेल्डिंग करते
अरे हाव काय देखता देखता काय बुझीन नाही, काय करा। ये इसको काम असंच है। अरे टंकी ने फुटी फुट गई,
नहीं हो गई लीकेज पूरी।
वो पाइप है ना उसका पाइप, अच्छा खुला है, पाइप फट गया,
पाइप फट गया, पाइप फट गया। पाइप नहीं फटता।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।